Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज इस वीडियो में मैं बात कर रही हूँ उन्मुखोन्मुखा मुद्रा के बारे में। कुछ डिफरेंट सा नाम है, कुछ अलग सा नाम है, लेकिन हाँ इसके फ़ायदे बहुत सारे हैं। पेट से रिलेटेड बहुत सी परेशानियाँ हैं जो ये मुद्रा ठीक कर देती है। तो इस मुद्रा को किस तरीके से बनाया जाएगा मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी। अब इस हस्त मुद्रा को बनाने के लिए आपको आपके दोनों हाथों को इस तरीके से जोड़ना है। अंगूठा, आपकी जो फिंगर है, सब एक दूसरे पर इस तरीके से होनी चाहिए। अब आपको आपको सुखासन में बैठना है और आपको सीधा हाथ आपके उल्टे हाथ के ऊपर रखना है, आलती पालती मारकर बैठना है और कुछ देर इसी मुद्रा को ऐसे रखना है जैसे मैंने अभी रखा हुआ है। जब आपको 30 सेकंड या एक मिनट तक हो जाता है तब आपको ये मुद्रा को बनाने के लिए आपका लेफ़्ट हैंड ऊपर कर लेना है, राइट नीचे कर लेना है और सिंपल तरीके से ये मुद्रा आपको ऐसे बनानी है। अब इसमें आपको बैठना है, कम से कम मुद्रा का अभ्यास जो आप करेंगे दो से तीन मिनट तक करेंगे, लेकिन पलट पलट के। तीस सेकंड आपने ऐसे रखा, हल्का सा दबाव लगाना है, दोनों को आपस में प्रेस करना है, फिर तीस सेकंड आपको ऐसे रखना है। बहुत ही आसान है, मैं एक बार और आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से आप हाथ रखेंगे, एक के ऊपर एक फिंगर आपको रखनी है, दबाव लगाना है और फिर इस तरीके से आपको पलट देना है थर्टी सेकंड बाद। इस मुद्रा को करने से अगर आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है, पेट में जलन रहती है, बिल्कुल ठीक हो जाती है। इसका अभ्यास आप रेगुलर करेंगे तो पेट से जुड़े रोगों में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। मुद्रा का अभ्यास करने से आपको बीमारियों से छुट्टी मिलती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी है, आप योगा नहीं कर पाते हैं, तो आप इस तरीके से मुद्रा करके अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं, आपकी बीमारियों को दूर कर सकते हैं और अपने जीवन को स्वस्थ बना सकते हैं। अब जैसे आपको बता दें, जैसे कि आपको कब्ज़ है, भूख ना लगना, जी मितलाना, पेट में सूजन आ जाना, इस इस मुद्रा को करने से ये सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, वीडियो अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है, तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जुड़े रहिए KALPNA ALL IN 1 के साथ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।